नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे पांच शेयर के बारे में। दोस्तों, यदि आपके पास इनमें से कोई भी है तो होल्ड कीजिएगा। दोस्तों, पैनिक हो मत होना, मानता हूँ कि बहुत ज़्यादा जो है लॉस हो रहा होगा आपको, लेकिन शेयर मार्केट में आज तक बहुत सारे ऐसे करेक्शन आए होंगे दोस्तों। इसके बावजूद भी जो है निफ्टी ने अठारह हज़ार के जो पॉइंट को है क्रॉस कर दिया था, ठीक है। और इस वीडियो में जो हाई सी जो 50 परसेंट से ज़्यादा का कंपनी compounding दे रही है उनकी बात करेंगे। जो दोस्त बोलते हैं ना कि कोई भी कंपनी इतने ज़्यादा सी नहीं देती लॉन्ग टर्म में, तो उनको मैं बता दूं कि आप बजाज फाइनेंस और अल्काइल अमाइन का डाटा एक बार देख लीजिए, चेक कर लीजिए। तो दोस्तों पैनिक मत होना और बिल्कुल भी होने की ज़रूरत नहीं है। और आपने इस शेयर में इन्वेस्ट करना शुरू यदि नहीं किया ना तो एंट्री ले लीजिएगा दोस्तों। चलिए शेयर की तरफ चलते हैं। पहला जो शेयर है दोस्तों वो है नवीन फ्लोरीन। उससे पहले चलते हैं दोस्तों, यदि compounding ये कंपनी जो है ना 40 की बजाय जो मैंने बताया कि 50 प्लस दे रही है compounding सी तो इसकी बजाय सिर्फ और सिर्फ 35 परसेंट का ही compounding दे और बीस हज़ार किसी भी कंपनी में आपकी होल्ड है इन पांचों कंपनी में से, तो हमारा जो पैसा है वो कितना बन सकता है वो देख लेते हैं पैंतीस परसेंट की compounding से। और यदि compounding की बात करें ना तो 50 को भी क्रॉस कर दिया है इनके compounding ने पांचों कंपनियों के। तो मैं लेकर के चलता हूँ, यदि हम इन्वेस्ट करें किसी एक कंपनी में जो है बीस हज़ार की अमाउंट होल्ड है हमारी और पैंतीस परसेंट का compounding दे देती है कंपनी, तो हमारा जो पैसा वो कितना बन सकता है वो देख लेते हैं। तो डायरेक्ट दस साल की तरफ लेकर के चलता हूँ, तो दस साल बाद बीस हज़ार की अमाउंट जो हमारी बनेगी वो बन जाएगी दोस्तों चार लाख रुपए, यदि पैंतीस परसेंट का सी ए जी आर रहता है। हालांकि इनका जो सी ए जी आर है फिलहाल फोर्टी फिफ्टी प्लस जो है सी ए जी आर है। अब हम देखते हैं कि यदि पंद्रह साल तक होल्ड करें बीस हज़ार की अमाउंट तो, तो कितना हमारा जो compounding इफेक्ट दिखाती है और हमारा जो पैसा है बीस हज़ार की अमाउंट वो कितनी बन जाती है पैंतीस परसेंट के compounding से। तो हमारा जो पैसा बनेगा दोस्तों वो बनेगा अठारह लाख रुपए। सिर्फ सिर्फ बीस हज़ार एक बार इन्वेस्ट करके छोड़ देना लमसम इन पांचों में से कोई भी एक शेयर जो होल्ड है तो ये एक्सपेक्टेड जो है रेट ऑफ रिटर्न है और रिटर्न जो एक्सपेक्टेड है इतना हम रिटर्न बना सकते हैं पैंतीस परसेंट के अकॉर्डिंग बीस बीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करने के बाद पंद्रह सालों के बाद। अब मैं लेकर के चलता हूँ इसी किसी में जो है शेयर में इन्वेस्टेड हो बीस हज़ार की अमाउंट और हम बीस साल तक इन्वेस्टेड रहते हैं, पैंतीस परसेंट का compounding ये कंपनी दे देती है, तो हमारा जो पैसा है वो कितना बन सकता है। तो बीस सालों के बाद आपके पास जो है ना चार अस्सी लाख रुपए हो गए, बहुत बड़ी जो है अमाउंट होगी दोस्तों यदि आप इन्वेस्ट करके रखते हैं बीस हज़ार रुपये की अमाउंट पैंतीस परसेंट की compounding से और बीस साल तक, ठीक है। इसमें यदि बात करें compounding की तो स्टार्टिंग में वेरी बहुत ज़्यादा जो स्लो होगा compounding और लास्ट के सालों में बहुत स्पीड के साथ जो है compounding इफेक्ट दिखाएगा। तब मैं लेकर के चलता हूँ कंपनी की तरफ, कंपनी कौन सी है उनकी बात करें तो पहली कंपनी है दोस्तों नवीन फ्लोरीन इंटरनेशनल लिमिटेड। इस कंपनी की अगर बात करें ना तो मार्केट में अकेली ऐसी कंपनी है जिसके पास सेवेंटी परसेंट जो है फ्लोरीन का बिजनेस है दोस्तों, ठीक है। इसी के साथ यदि इसके पॉजिटिव नेगेटिव पॉइंट देखें तो वो भी ठीक ठाक है। और रिजल्ट की तरफ लेकर के चलता हूँ रिजल्ट आप देखोगे तो लगातार ग्रोथ होती हुई मिलेगी। इस साल की बात करें 2021 की तो थोड़ा सा डाटा पिछले साल की थोड़ा सा जो है पिछले साल के मुकाबले में गिरावट देखने को मिली है 2021 में। इसी की यदि compounding की अगर बात करें तो compounding एक बार दिखा देता हूँ, 10 साल की 48 परसेंट की compounding एवरेज compounding, यदि पाँच साल की एवरेज compounding की बात करें उनचास परसेंट की और तीन साल की बयासी और एक साल की बात करें तो इकतालीस परसेंट की compounding के साथ जो है ये कंपनी ग्रो कर रही है। यदि आपके पास ये है तो पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसका जो है डाटा अच्छा है और स्ट्रॉन्ग कंपनी है, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी है, आने वाले टाइम में अच्छा कर सकती है कंपनी। तो आप होल्ड कीजिए, share market को देख के आपको पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपको लॉस हो रहा है तो भी आप होल्ड कीजिए इस कंपनी को। नेक्स्ट जो कंपनी है वो है अल्काइल अमाइन। इसमें भी आपके पोर्टफोलियो में जो है अच्छी खासी गिरावट देखने को मिलेगी। और यदि बात करें इसकी तो पॉजिटिव पॉइंट देखने को काफ़ी सारे मिलेंगे इस कंपनी के। यदि आप देखोगे प्रॉफिट ग्रोथ बयालीस परसेंट की, इसी के साथ सेल ग्रोथ है वो इक्कीस परसेंट की है, ठीक है, जो कि सी ए जी आर के साथ है, मतलब कि compounding के साथ यहाँ पे दिखा रहे हैं। इसी के साथ यदि बात करोगे आप ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर, रिजल्ट के ऊपर, तो इस कंपनी का जो रिजल्ट है लगातार ग्रोथ होता मिलेगा, प्रॉफिट नेट प्रॉफिट लगातार ग्रोथ कर रहे हैं और इसी के साथ सेल जो है लगातार बढ़ती मिल रही है, तो दोनों जो है पॉजिटिव इसके पॉइंट है। compounding की बात कर लेते हैं दोस्तों। compounding जो 10 साल की है अड़सठ परसेंट की है, लास्ट पाँच साल की जो compounding है एवरेज compounding वो छियासी परसेंट की और तीन साल की एक सौ उन्नीस परसेंट की और लास्ट ईयर की जो बयालीस परसेंट की compounding है। तो ये भी फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, आपका पैसा इसमें है तो आप होल्ड कीजिए। नेक्स्ट कंपनी की बात कर लेते हैं। अगली जो कंपनी है वो दीपक नाइट्रेट। लास्ट में देखेंगे 500 कंपनियों में सबसे ज़्यादा जो रिटर्न है वो किसने कंपनी ने बना करके दिया है। इसी के साथ हम कुछ और भी डाटा देखेंगे दोस्तों। अब मैं लेकर के चलता हूँ दीपक नाइट्रेट के साथ, देखते हैं कि इसमें आप देखोगे ना तो 70 परसेंट जो सोडियम नाइट्रेट का बिजनेस है वो इकलौती ऐसी दीपक नाइट्रेट के पास है, इस कंपनी के पास है इंडिया का। इसी के साथ यदि दूसरी बात करें तो इसके पॉजिटिव पॉइंट देखने को मिलेंगे और गुजरात में जो है इस कंपनी के जो है स्टेबल है ये कंपनी, और इसी के साथ जो है प्रॉफिट ग्रोथ जो है चौंसठ परसेंट का है लास्ट पाँच साल का। इसी के साथ नेक्स्ट कंपनी की तरफ मैं लेकर के चलता हूँ। ये कंपनी ऐसे है जिनके प्रॉफिट जो है लगातार बढ़ रहे हैं और इसके जो compounding है दोस्तों वो अच्छी सी ए जी आर के साथ बढ़ रही है। तो compounding एक बार दीपक नाइट्रेट का मैं दिखाना चाहूँगा, compounding की तरफ मैं लेकर के चलता हूँ दोस्तों। तो इसका जो compounding है वो है दोस्तों लास्ट दस साल का जो है तिरसठ परसेंट का, पाँच साल का तिरासी परसेंट का, तीन साल का एक सौ बारह परसेंट का और एक साल का जो है एट्टी सिक्स परसेंट का compounding के साथ जो है ये कंपनी जो है ग्रो कर रही है दोस्तों, ठीक है, दीपक नाइट्राइट। नेक्स्ट कंपनी की तरफ लेकर के चलता हूँ। नेक्स्ट कंपनी है दोस्तों बालाजी अमाइन। यदि इसकी बात करें तो अच्छा खासा ये शेयर है और अच्छा खासा प्रॉफिट पे जो है ये चल रहा है। यदि बात करें प्रॉफिट ग्रोथ की तो बत्तीस पॉइंट पिचहत्तर परसेंट की सी ए जी आर के साथ जो है इसके लास्ट पाँच साल के प्रॉफिट ग्रो कर रहे हैं, ठीक है। इसी के साथ यदि बात करें compounding की तो ये कंपनी अच्छी खासी compounding के साथ जो है ग्रो कर रही है। मैं लेकर के चलता हूँ compounding की तरफ। तो 10 साल का जो compounding है वो तिरपन परसेंट का है, पाँच साल का चौवन परसेंट का है, तीन साल का एवरेज जो compounding है वो चौरानवे परसेंट का, एक साल का तिहत्तर परसेंट का compounding है। तो इसके भी प्रॉफिट लगातार बढ़ रहे हैं और यदि बात करें सेल तो वो भी लगातार बढ़ती हुई मिलेगी आपको, ठीक है। अब मैं लेकर के चलता हूँ नेक्स्ट जो कंपनी है उसकी तरफ। तो अगली जो कंपनी है दोस्तों वो है टाटा का केमिकल। यदि बात करें ई व्हीकल में इस कंपनी का काफ़ी अच्छा खासा क्रेज है। आने वाले टाइम में जो है ये केमिकल जो बनाएगी, बैटरी में जो यूज़ होते हैं वो केमिकल बनाएगी और अच्छा खासा जो है इसका डिमांड रहने वाला है आने वाले टाइम में। तो इसकी अगर बात करें compounding की दोस्तों, तो compounding में एक बार लेकर के चलता हूँ। इसकी जो compounding है दस साल की वो अठारह परसेंट की है, पाँच साल की एवरेज जो compounding है वो उनतीस परसेंट की, तीन साल की जो एवरेज रेट ऑफ जो compounding है वो तिरपन और एक साल की अट्ठावन परसेंट की compounding के साथ जो है ये stock ग्रो कर रहा है। अब मैं लेकर के चलता हूँ डायरेक्ट जो है इनके जो मतलब रिटर्न के कितने दे रही है ये company year on year basis पे, और देखेंगे कि ऑल टाइम में जो है कितना रिटर्न बना करके दिया। तो एक साल में देखते हैं कि सबसे ज़्यादा रिटर्न कितना किसने बना करके दिया है। तो एक साल का आप डा, डाटा देखोगे तो सभी जो कंपनियां पॉजिटिव देखने को मिलेगी। नवीन फ्लोरीन ने चौवालीस परसेंट का रिटर्न, दीपक नाइट्राइट ने चौहत्तर परसेंट का रिटर्न, अल्का अल्काइल अमाइन ने पैंतालीस परसेंट का रिटर्न, टाटा केमिकल ने पचपन परसेंट और बालाजी अमाइन ने जो है सेवेंटी सेवन परसेंट का रिटर्न बना कर दिया है सिर्फ और सिर्फ एक साल में। यदि पाँच साल की बात करें तो पाँच साल में जो है छः सौ बारह परसेंट का रिटर्न नवीन फ्लोरीन ने मतलब कि पाँच साल में छः गुना कर दिया है। दीपक नाइट्रेट की बात करें तो अठारह सौ पिचासी परसेंट के मतलब कि पाँच साल में अठारह गुना पैसे कर दिए। अल्काइल अमाइन ने उन्नीस सौ इक्यानवे परसेंट के जो रिटर्न बना कर दिए पाँच साल में, लगभग बीस गुना तक आपके पैसों को कर दिया। टाटा केमिकल की बात करें पाँच साल में, क्योंकि न्यू न्यूज़ की वजह से इसका जो है अच्छा खासा क्रेज़ है, तो आने वाले टाइम में इसका रिटर्न भी अच्छा खासा देखने को मिलेगा। और यदि पाँच साल की बात करें तो टाटा केमिकल ने जो सत्तावन परसेंट के रिटर्न बना करके दिए हैं। इसी के साथ यदि बात करें बालाजी अमाइन की तो सात सौ तिरपन परसेंट की रिटर्न बना करके दिए हैं सिर्फ और सिर्फ पाँच साल में, जो कि लगभग सात गुना हो जाते हैं आपकी लगाई हुई इन्वेस्टमेंट अमाउंट से। यदि बात करें मैक्सिमम टाइम की तो मैक्सिमम देखते हैं कि सबसे ज़्यादा जो रिटर्न है किस कंपनी ने बना करके दिए हैं। तो सबसे ज़्यादा जो रिटर्न है दोस्तों वो अल्काइल अमाइन ने चौदह हज़ार परसेंट की रिटर्न बना करके दिए, मतलब कि आप आपके पैसे को एक सौ पैंतालीस गुना, यदि आपने जो है सौ रुपये लगाए हुए होंगे तो आपके पैसे हो गए होंगे चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये, ठीक है। इसी के साथ नवीन फ्लोरीन ने पाँच हज़ार छः सौ तिरालीस परसेंट की रिटर्न, दीपक नाइट्राइट ने ग्यारह हज़ार परसेंट की रिटर्न, टाटा केमिकल ने सात सौ बावन परसेंट की रिटर्न और बालाजी अमाइन ने जो है नौ हज़ार नौ सौ अड़तीस परसेंट की रिटर्न बना करके दिए लाइफ टाइम पीरियड में। यदि बात करें नवीन फ्लोरीन ने तो छप्पन गुना पैसे को कर दिया है। दीपक नाइट्रेट ने 114 गुना कर दिया आपके पैसे को। एल्काइल अमाइन ने 145 गुना और टाटा केमिकल ने सात गुना और यदि बात करें बालाजी माइन ने तो लगभग लगभग सौ गुना तक पैसे को कर दिया है। ठीक है, अब मैं लेकर के चलता हूँ इनके प्राइस की तरफ, देखते हैं कि किस प्राइस में जो है ये स्टॉक मिल रहे हैं और क्या लेवल चल रहा है। यदि बात करें नवीन फ्लोरीन की दोस्तों तो इसने जो है बयालीस सौ पचास रुपये को क्रॉस कर दिया था और फिलहाल जो है सैंतीस सौ रुपये के प्राइस में मिल रहा है। लगभग जो है पाँच सौ छः सौ रुपये के आसपास की गिरावट देखी जा रही है। यदि बात करें इसी के साथ आरएसआई लेवल की तो इसने जो है फियर जोन में एंट्री लेनी शुरू कर दी है। तो आप इसमें जैसी थोड़ी बहुत और गिरावट होती है तो इसमें एंट्री लेना चाहें तो ले सकते हैं और एवरेज करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। नेक्स्ट जो शेयर है वो है अल्काइल अमाइन। इसकी बात करें तो फियर जोन में मिल रहा है और इसने जो क्रॉस कर दिया था लगभग लगभग सैंतालीस सौ अड़तालीस सौ रुपये को क्रॉस कर दिया था। फिलहाल जो है तीन हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिल रहा है। सत्रह सौ अठारह सौ रुपये की गिरावट देखने को मिल रही है इस स्टॉक के अंदर और फिर जोन में मिल रहा है, तो इसमें भी आप अपनी जो है बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट जो शेयर है, अगला जो शेयर है वो है दीपक नाइट्रेट। यदि बात करें इसकी तो ये भी फियर जोन में एंट्री ले ली है इस शेयर ने। और बात करें तो पिछला जो इसका लेवल था गिरावट का, उसी गिरावट के लेवल पे मिल रहा है दो हज़ार रुपये के आसपास और ये करीब करीब तीन हज़ार को इस शेयर ने क्रॉस कर दिया था, तो इसमें भी आप एंट्री ले सकते हैं। अगला है दोस्तों बालाजी अमाइन। इसके शेयर की बात करें तो दो हज़ार आठ सौ पचपन रुपये के आसपास देखने को मिल रहा है। इसने क्रॉस कर दिया था दोस्तों पाँच हज़ार रुपये के लेवल को, लगभग बावन सौ को क्रॉस कर दिया था और ये जो है फियर जोन के आसपास जो है देखने को मिल रहा है, तो इसमें भी आप अपनी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं बालाजी अमाइन में। यदि बात करें पाँचवें शेयर की, लास्ट शेयर की, तो इसका जो प्राइस गया था दोस्तों वो गया था ग्यारह सौ पचास को क्रॉस कर दिया था इसके, इस शेयर ने। और यदि बात करें अब फिलहाल की तो गिरावट में देखने को मिल रहा है आठ सौ तिरासी रुपये के आसपास देखने को मिल रहा है और फेयर जोन में जो है एंट्री ले ली है इस शेयर ने, तो आप इसमें भी जो है अपनी क्वांटिटी जो है ऐड कर सकते हैं या नई एंट्री लेना चाहते हैं तो बाय कर सकते हैं इस स्टॉक को। तो ये पाँचों शेयर ही अच्छे हैं दोस्तों। इसमें थोड़ा सा रिस्क रहेगा कि टाटा केमिकल की इसकी जो है फ्यूचर इलेक्ट्रिक व्हीकल में जो है कितना इसका जो है इफेक्ट रहता है और इसके प्रोडक्ट जो केमिकल होगा वो कितना जो है इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है उसके ऊपर डिपेंड रहेगी ये कंपनी। तो इसमें रिस्क ना लेना चाहिए तो ठीक है, बाकी कंपनियां जो जिसके जो भी आपके पास तो पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। आप एंट्री लिए तो इनको जो है सेल मत कीजिएगा, आने वाले कुछ ही टाइम बाद जो है अच्छा खासा ये कंपनियां प्रॉफिट बना करके देगी, alkyl amine, Deepak nitrite, Balaji amine जैसी कंपनियां। तो ये वीडियो कैसा लगा आपको, अच्छा लगा तो कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और जो दोस्त नए हैं हमारे चैनल पर ऐसी नॉलेज लेने के लिए, एजुकेशन लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.